नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं आपका दोस्त, आपका भाई राजेश नैन। मैं आपको बताऊंगा कि आप हरियाणा में अपनी ज़मीन का रिकॉर्ड कैसे निकाल सकते हैं, वो भी घर बैठे। आपको इसके लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे मोबाइल के माध्यम से या लैपटॉप के माध्यम से वेबसाइट से इसकी जानकारी ले सकते हैं। उसके लिए हमें गवर्नमेंट ने एक वेबसाइट लॉन्च की थी रिसेंटली, छः महीने हो गए हैं। उस पर सारा डाटा लैंड्स का डिजिटाइज कर दिया है और हम अपने खेत की या मुरब्बा नंबर नंबर के माध्यम से, खसरा नंबर के माध्यम से या अपने ओनर, अपने नाम के माध्यम से हम अपनी ज़मीन का रिकॉर्ड दे सकते हैं। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक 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 पॉइंट आपको क्लियर करूंगा कि कैसे हम इस हम अपनी पीडीएफ कॉपी अपने लैंड रिकॉर्ड्स की डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप अपने फ़ोन को में jamabandi dot nic dot in search करिए। उस पर सबसे पहले हमें जमाबंदी डॉट नाइस, ये देखो गूगल ने सजेशन में दिखा दिया है, इस वेबसाइट पे जाएं। इस वेबसाइट पे हमें नेविगेशन बार पर जाना होगा। उसमें हमें आप नीचे डाउन देखिए, जो <clears throat> जमाबंदी ऑप्शन के नीचे जमाबंदी नकल लिखा है, इस पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद हमें चार ऑप्शंस मिलेंगे आपको। आप अपने ज़मीन जिसके नाम है उसके माध्यम से भी निकाल सकते हैं, खेवट खतौनी नंबर आपको याद है उसके द्वारा भी निकाल सकते हैं, खसरा नंबर याद है तो उससे भी निकाल सकते हैं। और आपको date of mutation, date of mutation क्या होती है, इंतकाल, जब आपका ज़मीन का इंतकाल चढ़ा था उसके द्वारा भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट पे जाना है। मैं एग्जांपल के तौर पर बताता हूँ, मैं कैथल डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, हमें कैथल ऑप्शन सेलेक्ट करना है। मैं <clears throat> ओनर के नाम से ही सेलेक्ट कर रहा हूँ अभी। उसके बाद हमें कैथल के बाद अपने तहसील सेलेक्ट करनी है। मैं फतेहपुर पुंडरी से हूँ तो तहसील फतेहपुर, ये अपने आप डिस्प्ले कर देगा। उसके बाद हमें गांव का नाम सेलेक्ट करना है। अब मैं जैसे डीग गांव से हूँ तो अपना डीग गांव, इसमें सब गांव के नाम की लिस्ट आ जाएगी, तो इसमें सेलेक्ट करना है डीग गांव। उसके बाद हमें जमाबंदी ईयर सेलेक्ट करना है। अभी लेटेस्ट जो जमाबंदी अपडेट हुए दो टू थाउजेंड नाइनटीन टू थाउजेंड ट्वेंटी की है। देखो गांव में, आपके गांव में जितनी भी लैंड्स हैं, कितने खेवट्स हैं, टोटल खतौनी कितने हैं, टोटल खसरा कितने हैं, वो सब डिटेल आ गई है। अब हमें निजी संपत्ति, आप इसमें जो पंचायत के अंडर में या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में या वक्फ बोर्ड या हरियाणा सरकार की जो भी ज़मीन है, समलात है, ग्राम पंचायत की है, वो सब देख सकते हैं, उसका सब रिकॉर्ड ऑनलाइन है। अभी हमें, मुझे अपनी ज़मीन देखनी है तो निजी में हमें सेलेक्ट करना होगा।
अभी खेत अभी देखो पूरे गांव में का नाम आ गया इसमें। अभी मैं अपने नाम से ही देखता हूँ मेरी कितनी ज़मीन है। तो हमें बलबीर सिंह के नाम से ज़मीन सर्च करते हैं, तो बलबीर सिंह हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद बलबीर सिंह पे आप ओके करोगे और ये देखो नीचे आप जितने भी बलबीर सिंह हैं अपने फादर के हिसाब से उसको देखिए और अपना नाम सेलेक्ट करिए। खतौनी नंबर, खेवट number, grand father name, father name और उसकी कितने उसमें हिस्सेदारी है। Jamabandi में हमेशा ज़मीन हिस्से में होती है, तो हमें जिस भी नाम की ज़मीन देखना है उसके नकल पे क्लिक करिए। जैसे बलबीर सिंह धर्मपाल है तो इसकी नकल पे क्लिक करेंगे तो आपको Jamabandi कॉपी डाउनलोड हो जाएगी, उसका आप प्रिंट निकाल सकते हैं। हमें कुछ नहीं करना है, ऑटोमेटिकली वो डाउनलोड होगी। हो सकता है आपसे दो या चार मिनट के बीच में समय लग सकता है, डिपेंड करता है आपकी इंटरनेट की स्पीड क्या है, और कई बार दिन में वेबसाइट ओवरलोड हो जाती है। देखो दोस्तों, देख सकते हैं हमारी स्क्रीन पर Jamabandi nakal डाउनलोड हो चुकी है। तो इसमें हमें देखना क्या है बेसिकली, <clears throat> सबसे पहला जो कॉलम है उसमें खेवट नंबर आपका मेंशन रहेगा 163 है। उसके बाद खतौनी नंबर, उसका बाद है नाम, जिसके बाद नाम है आपकी ज़मीन, उसके बाद है ज़मीन के हिस्सेदार, जो आपका ये अकाउंट है, जो आपका खेवट है उसमें कौन-कौन हिस्सेदार है। ओके, तो उसके बाद खुद काश्त। खुद काश्त होता है कि आप ज़मीन का कल्टीवेशन खुद करते हो या कोई भी कर सकता है, या आपका रिलेटिव कर रहा है, आपका भाई कर रहा है। उसके बाद आपका सिंचाई का माध्यम क्या है। उसके बाद मुरब्बे या खसरे का नंबर, जिसको हम आमतौर पर मुरब्बा, एक मुरब्बे में 25 एकड़ 25 किले होते हैं, किले का नंबर है 12। उसके बाद है लैंड के टाइप्स, मतलब लैंड की जो <clears throat> नहरी है, चाही है, या वो आप उसकी सिंचाई किस माध्यम से करते हैं। तो और नेक्स्ट है हमारा हिस्सा, उस पर कब्जा है या ये सारी डिटेल हैं। आगे आपकी लैंड रिकॉर्ड में जो जो चेंजेस कराए आपने, बीच में इंतकाल करवाया है, रजिस्ट्री कर, उसके बाद रिकॉर्ड होता है। ये देखो, ये इंतकाल के नंबर है अभियुक्ति में two zero two four zero two two four zero six zero. Okay, तो इसके माध्यम से आप नीचे जो हिस्सेदारी दी हुई है ज़मीन से आप अपना लैंड रिकॉर्ड कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हो सकता है मेरी द्वारा जानकारी आपके काम आए। Thank you.